बड़ी खबर सामने आ रही है, विष्णुदेव साय छत्तीसगढ़ के नए मुख्यमंत्री होंगे। विधायक दल की बैठक में आदिवासी नेता विष्णुदेव साय के नाम पर मोहर लगी है। साय प्रधानमंत्री मोदी के करीबी है। साय के मुख्यमंत्री बनने से पूर्व मुख्यमंत्री रमन सिंह की दावेदारी पर विचार ही नहीं किया गया। लंबे मंथन के बाद रविवार को विष्णुदेव साय के नाम का मुख्यमंत्री के रूप में ऐलान किया गया। साय छत्तीसगढ़ भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष भी हैं। विष्णुदेव साय अब छत्तीसगढ़ के नए मुख्यमंत्री हैं। विष्णुदेव साय का जन्म 21 फरवरी 1964 को जशपुर ज़िले के बगिया गाँव में एक किसान परिवार में हुआ। उन्होंने दसवीं तक की पढ़ाई कुनकुरी स्थित लोयोला हायर सेकेंडरी स्कूल से की है। राय का राजनीतिक कैरियर सरपंच के तौर पर शुरू हुआ था, जहाँ वे बगिया गाँव के निर्विरोध सरपंच चुने गए। विष्णुदेव साय ने 1990 में पहला विधानसभा चुनाव लड़ा और जीत हासिल की, जिसके बाद वे उन्नीस सौ अट्ठानवे तक विधायक रहे। वहीं 1999 में उन्होंने पहला लोकसभा का चुनाव लड़ा और जीत दर्ज की। साय 2004 में दोबारा सांसद चुने गए, जिसके बाद 2009 और 2014 में लोकसभा चुनाव लड़ा और संसद पहुँचे। मोदी सरकार के पहले कार्यकाल में उन्हें इस्पात और खनन मंत्रालय का दायित्व सौंपा। वे कांग्रेस सरकार में भी विभिन्न समितियों के सदस्य रहे हैं। विष्णुदेव साय को साल 2006 में छत्तीसगढ़ का भाजपा प्रदेश अध्यक्ष बनाया गया था। वहीं 2011 में वे दोबारा भाजपा प्रदेश अध्यक्ष बनाए गए। 8 जुलाई 2023 को उन्हें भाजपा के राष्ट्रीय कार्य समिति का सदस्य बनाया गया। विष्णुदेव साय छत्तीसगढ़ के एक बड़े आदिवासी नेता भी माने जाते हैं। साथ ही आदिवासी समुदाय में भी उनकी बहुत अच्छी पैठ भी है। आज विधायक दल की बैठक में इनका नाम तय किया गया। रायपुर में भाजपा के प्रदेश मुख्यालय कुशाभाऊ ठाकरे परिसर में इस बैठक में भाजपा विधायक दल के नेता के रूप में साय का चयन किया गया। बैठक में केंद्रीय नेतृत्व द्वारा नियुक्त पर्यवेक्षक केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा व सर्बानंद सोनोवाल और पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव दुष्यंत कुमार गौतम, नवनिर्वाचित प्रदेश प्रभारी ओम माथुर, केंद्रीय मंत्री व चुनाव सह प्रभारी डॉक्टर मनसुख मांडविया, भाजपा संगठन सह प्रभारी नितिन नबीन, भाजपा प्रदेश अध्यक्ष अरुण साव, भाजपा राष्ट्रीय उपाध्यक्ष व पूर्व मुख्यमंत्री डॉक्टर रमन सिंह भी उपस्थित रहे।
आप देख रहे हैं dakhal news.